हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों, Cooking with Aastha channel में आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं दही बूंदी की रेसिपी। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए दोस्तों, आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं सुरभि बूंदी, इसे मैंने ऑनलाइन मंगाया है अमेज़ोन से। आपको इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से इसे परचेज कर सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप उनके लिए भी ये मंगा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है। इसमें आप अपनी चॉइस से मसाले ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने बूंदी को ऐड कर देना है पानी के अंदर। पानी बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, अपने हिसाब से पानी लेना है। ये नॉर्मल वाटर है, हमने आधा कटोरी पानी के अंदर ऐड कर लिया है बूंदी। तो अब हमने दही ले लेनी है, ये फ्रेश दही है, इसे हमने अच्छे से मथ लेना है। हमने बहुत ज़्यादा इसको नहीं फेंटना है, हल्का सा ही जस्ट फेंटना है। और आप इसको कभी भी ग्राइंड ना करें। ग्राइंड अगर आप करेंगे तो क्या होगा कि ये बिल्कुल ही लिक्विड बन जाएगा। दही कितनी भी गाढ़ी होगी, ग्राइंड करने पे जो दही होती है वो लिक्विड बन जाती है। तो यहाँ पे हमने हल्का सा इसको फेंट लेना है। इसके बाद हमने जो भिगोई हुई बूंदी थी, आप देख सकते हैं सारा जो पानी है वो ऑब्जर्व हो गया है बूंदी के अंदर। बिल्कुल आपको ये कटोरी ड्राई नज़र आएगी, क्योंकि जो पानी है वो बूंदी के अंदर आ गया है, बूंदी फूल गई है। अब हमने इसको ऐड कर देना है कर्ड के अंदर, दही के अंदर हमने मिक्स कर देना है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी बूंदी को दही के अंदर ऐड कर सकते हैं, मगर आपको उसके लिए रखना पड़ेगा इसको फ्रिज में, या फिर आधा घंटा वेट करना पड़ेगा ताकि जो पूरा जो वाटर है वो ऑब्जर्व हो जाए। तो यहाँ पे हमने ऐड कर देना है काली मिर्च और जीरा का जो पाउडर है वो हमने ऐड कर देना है, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देने हैं और साथ ही इसमें काला नमक भी ऐड कर देना है। आप इसमें थोड़ा सा सफ़ेद नमक भी ऐड कर सकते हैं स्वाद अनुसार। इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद हमने इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। तो फिलहाल दही बूंदी जो है वो बन करके तैयार हो चुकी है। गर्मियों के मौसम में आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर बनाएं। मुझे यकीन है कि आपके घर में सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और स्पेशली ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही कम टाइम में। दही की और भी कई रेसिपी दोस्तों हमने बना रखी है, जैसे कि Kheere ka Raita हो गया, Lauki Ka Raita हो गया और साथ ही हमने कढ़ी भी बनाई है दही की। आप इन सारी वीडियो को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने इसका लिंक दे रखा है, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं इन सारी वीडियो को। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। Thank you so much for watching full video. Don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel. You can follow also on Instagram and Facebook. Thank you so much.